क्वेश्चन दिया है, सॉल्व कर लेंगे इसे। दिया है अंडर रूट दस प्लस अंडर रूट पच्चीस प्लस अंडर रूट एक सौ आठ प्लस अंडर रूट एक सौ चौवन प्लस अंडर रूट दो सौ पच्चीस। दो सौ पच्चीस का SQUARE- ROOT होता है पंद्रह, प्लस का साइन है, पंद्रह को एक सौ चौवन में ऐड कर देंगे, ये हो जाएगा एक सौ उनहत्तर और एक सौ उनहत्तर तेरह का स्क्वायर होता है, प्लस का साइन है, तेरह को एक सौ आठ में ऐड कर देंगे, ये हो जाएगा एक सौ इक्कीस और एक सौ इक्कीस का SQUARE- ROOT होता है ग्यारह, ग्यारह को पच्चीस में ऐड कर देंगे, ये हो जाएगा छत्तीस और छत्तीस का SQUARE- ROOT होता है छः, छः को दस में ऐड कर देंगे, ये हो जाएगा सोलह और सोलह का SQUARE- ROOT होता है चार। तो अंश का मान हो जाएगा चार बटे हर में दिया है CUBE-ROOT आठ, आठ का CUBE-ROOT होता है दो, दो से भाग दे देंगे चार में तो इसका मान हो जाएगा दो। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया है, इसमें वर्गमूल निकालना है, सॉल्व कर लेंगे इसे। ये हो जाएगा दो प्लस अंडर रूट तीन बटे दो, दो का ऊपर नीचे गुणा कर देंगे, गुणा दो गुणा दो, तो ये हो जाएगा चार प्लस दो रूट तीन बटे चार। चार को हम लिख सकते हैं तीन प्लस एक प्लस दो रूट तीन बटे चार। तीन को हम लिख सकते हैं रूट तीन का स्क्वायर प्लस रूट एक का स्क्वायर प्लस दो रूट तीन बटे चार। यहाँ हो जाएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा रूट तीन प्लस एक का होल स्क्वायर बटे चार। दो से SQUARE- ROOT हट जाएगा तो ये हो जाएगा रूट तीन प्लस एक और चार का SQUARE- ROOT होता है दो, तो इसका वर्गमूल हो जाएगा अंडर रूट तीन प्लस एक बटे दो। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया है, सॉल्व कर लेंगे इसे। दिया है अंडर रूट तीन सौ सैंतीस प्लस अंडर रूट पाँच सौ इकसठ प्लस अंडर रूट दो सौ पच्चीस प्लस क्वेश्चन मार्क, आठ का भाग देंगे पाँच सौ छिहत्तर में तो हो जाएगा बहत्तर। दो सौ पच्चीस का SQUARE- ROOT होता है पंद्रह, पंद्रह को इसमें जोड़ देंगे तो हो जाएगा पाँच सौ छिहत्तर और पाँच सौ छिहत्तर का SQUARE- ROOT होता है चौबीस, चौबीस को इसमें जोड़ देंगे ये हो जाएगा तीन सौ इकसठ और तीन सौ इकसठ का SQUARE- ROOT होता है उन्नीस।
तो ये हो जाएगा उन्नीस प्लस क्वेश्चन मार्क बराबर बहत्तर, क्वेश्चन मार्क बराबर हो जाएगा बहत्तर माइनस उन्नीस बराबर तिरपन, तो इसका मान हो जाएगा तिरपन। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया है, सॉल्व कर लेंगे इसे। दिया है रूट सात सौ उनतीस, सात सौ उनतीस का SQUARE- ROOT होता है सत्ताईस, भाग पैंतालीस दिया है, तो जब इसे गुणा में कन्वर्ट करेंगे तो ये हो जाएगा एक बटे पैंतालीस गुणा पाँच सौ चालीस बराबर क्वेश्चन मार्क का स्क्वायर। नौ से भाग दे देंगे पैंतालीस में पाँच, नौ से भाग दे देंगे सत्ताईस में तीन, पाँच से भाग दे देंगे पाँच सौ चालीस में एक सौ आठ, तीन का गुणा कर देंगे एक सौ आठ में, ये हो जाएगा तीन सौ चौबीस बराबर क्वेश्चन मार्क का स्क्वायर। क्वेश्चन मार्क से स्क्वायर हटेगा तो ये हो जाएगा अंडर रूट तीन सौ चौबीस बराबर क्वेश्चन मार्क, और तीन सौ चौबीस का SQUARE- ROOT होता है अठारह, तो इसका मान हो जाएगा अठारह। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया है, इसका मान निकालना है, सॉल्व कर लेंगे इसे। अंडर रूट नौ सौ का SQUARE- ROOT होता है तीस प्लस अंडर रूट जीरो दशमलव जीरो नौ बटे दो अंक बाद दशमलव है तो बटे में दो जीरो हो जाएंगे, दशमलव हट जाएगा, माइनस अंडर रूट जीरो दशमलव जीरो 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 नौ बटे छः अंक बाद दशमलव है, बटे में छः जीरो हो जाएंगे, दशमलव हट जाएगा। इसको हम लिख सकते हैं एक हज़ार गुणा एक हज़ार। तीस प्लस नौ का SQUARE- ROOT होता है तीन बटे सौ का SQUARE- ROOT होता है दस माइनस नौ का SQUARE- ROOT होता है तीन बटे यहाँ पर इसका SQUARE- ROOT हो जाएगा एक हज़ार। ये हो जाएगा तीस प्लस दशमलव तीन माइनस जीरो दशमलव जीरो जीरो तीन, ये हो जाएगा तीस दशमलव तीन माइनस जीरो दशमलव जीरो जीरो तीन। घटा लेंगे इसको तो इसका मान हो जाएगा तीस दशमलव दो नौ सात। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा।